नमस्कार, db live Chhattisgarh में आपका स्वागत है। छत्तीसगढ़ की तमाम बड़ी खबरों के साथ मैं हूं सिमरन कौर। आइए देखते हैं आज की सुर्खियां।
E D की कार्यवाही को लेकर मुख्यमंत्री ने भाजपा पर साधा निशाना, कहा ईडी, सीबीआई व I T लोकतंत्र के लिए बनी खतरा। टीएस सिंहदेव ने विधानसभा चुनाव को लेकर दिया बड़ा बयान, कहा एक सीट से कोई मतलब नहीं रहेगा, चाहे अच्छा हो या बुरा। और बिलासपुर के बिल्हा में आयोजित हुआ कांग्रेस का संकल्प शिविर, प्रदेश अध्यक्ष ने कहा भाजपा ने बस्तर को जलता हुआ छोड़ दिया था। छत्तीसगढ़ में ईडी की कार्रवाई को लेकर सीएम Bhupesh Baghel ने भाजपा पर जमकर निशाना साधा है। मुख्यमंत्री ने कहा कि ईडी, सीबीआई और I T लोकतंत्र के लिए खतरा बन गई है। भाजपा और केंद्र सरकार इसका दुरुपयोग कर रहे हैं। मुख्यमंत्री Bhupesh Baghel ने रायपुर में मीडिया से चर्चा करते हुए कहा कि भाजपा के प्रदेश प्रभारी ओम माथुर ने कल ही सरगुजा में कहा कि आगे देखते जाइए दो महीने में और क्या क्या होता है। मुख्यमंत्री ने ऑनलाइन सट्टा ऐप मामले में भी ईडी पर सरकार को बदनाम करने का आरोप लगाया है।
अभी ऑनलाइन सट्टा के बारे में चर्चा चल रही है, तो सबसे पहली बात तो ये है कि छत्तीसगढ़ में उसको कोई ऑफिस नहीं है। जो खिलाने वाले हैं वो ज़रूर यहाँ के हैं। और तीस मार्च दो हज़ार बाईस को पहला एफ I R दुर्ग में किया गया, फिर रायपुर, बिलासपुर, सभी जगह, और करीब बहत्तर प्रकरण दर्ज हुए छत्तीसगढ़ की पुलिस के द्वारा।
सीएम Bhupesh Baghel ने कहा कि ये लोग एक विभाग में जाते हैं, फिर दूसरे में जाते हैं और फिर वहां कुछ नहीं मिलने पर तीसरे विभाग में चले जाते हैं, लेकिन वहां भी इन्हें कुछ नहीं मिलता। अभी ऑनलाइन ऐप पर उनका चल रहा है, जिस पर राज्य सरकार पहले ही कार्रवाई कर चुकी है और लुकआउट सर्कुलर भी जारी किया गया है। उन्होंने कहा कि इनका मकसद केवल राजनीति है, मुख्य आरोपियों पर कार्रवाई करना इनका उद्देश्य नहीं है।
लोकतंत्र के लिए खतरा बन गया है E D, C B I, I T, D R I. इसका दुरुपयोग भारतीय जनता पार्टी केंद्र में बैठी हुई सरकार कर रही है। इसका ताज़ा उदाहरण और सबूत के तौर पर यहाँ के प्रभारी ओम माथुर ने कल सरगुजा में कहा कि अभी आग, आगे देखते देखते जाइए, आगे दो महीने और क्या क्या।
छत्तीसगढ़ के उप मुख्यमंत्री टी एस सिंहदेव ने विधानसभा चुनाव को लेकर एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने छत्तीसगढ़ के नब्बे विधानसभा में से एक विधानसभा सीट में कोई दखल नहीं देने की बात कही है। बलरामपुर जिले के सामरी विधानसभा क्षेत्र के राजपुर में उप मुख्यमंत्री टी एस सिंहदेव ने कार्यकर्ताओं से मुलाकात की। इस दौरान मंच से उन्होंने आगामी विधानसभा चुनाव में प्रदेश की नब्बे विधानसभा सीटों में से एक विधानसभा सीट से किसी प्रकार से कोई मतलब नहीं रखने की बात की।
उप मुख्यमंत्री टी एस सिंहदेव ने कहा कि मैं एक सीट से कोई भी मतलब नहीं रखूंगा, जो हो सो हो, चाहे अच्छा हो या बुरा हो। टी एस सिंहदेव ने मंच से इशारों इशारों में ही अपनी नाराजगी जाहिर कर दी है। इसके अलावा उप मुख्यमंत्री ने दुख व्यक्त करते हुए कहा है कि कांग्रेस कार्यकाल में क्षेत्र की जनता की उपेक्षा हुई है, जिससे उनका भी मन दुखी है।
देखो जितना गरियाना है गरिया लो, चल जाएगा, लेकिन महाराज महारानी साहब को सार्वजनिक मंच में अगर कोई कुछ बोलेगा तो मेरे से समझौता नहीं हो सकता। मैं समझौता नहीं, घर में आपको कुछ भी उनके लिए भला बुरा बोलना है, आप स्वतंत्र हैं, लेकिन मंच में बैठ के अगर ये दो लोगों के लिए आप कुछ बोलोगे तो मेरे तरफ से समझौता नहीं हो सकता। आज तक व्यक्तिगत मेरे खिलाफ कई लोगों ने बहुत कुछ किया, मैंने कभी उसको राजनीति के क्षेत्र में बीच में आने नहीं दिया। लेकिन आज एक घटना ऐसी घटी है छत्तीसगढ़ में जिसमें एक सीमा पार करके किसी ने मेरे ऊपर आरोप लगाया, जान के खतरे का आरोप लगाया, वहां पर समझौता नहीं हो सकता। आगे क्या होगा ये पब्लिक जाने, आगे क्या होगा ये पार्टी जाने, लेकिन मेरे तरफ से वहां समझौता नहीं हो सकता।
बिलासपुर के बिल्हा में आयोजित संकल्प शिविर में मुख्यमंत्री Bhupesh Baghel, प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज सहित अन्य कांग्रेस नेता शामिल हुए। इस दौरान कांग्रेस नेताओं ने प्रदेश में दोबारा कांग्रेस की सरकार बनाने के लिए संकल्प दिलाया। बिलासपुर के बिल्हा में आयोजित संकल्प शिविर में प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष दीपक बैज ने कहा कि भाजपा ने अपने पंद्रह साल के कार्यकाल में बस्तर को जलता हुआ छोड़ दिया था। राज्य में कांग्रेस की सरकार आने के बाद बस्तर में नए स्कूल खुल रहे हैं, औद्योगिक विकास हो रहा है, बस्तर का कपड़ा विदेश जा रहा है और आदिवासियों को जल, जंगल, जमीन का अधिकार दिया गया है। शिविर में कांग्रेस के छत्तीसगढ़ सह प्रभारी डॉक्टर चंदन यादव, विजय जांगिड़ के साथ ही प्रभारी मंत्री ताम्रध्वज साहू मौजूद हैं। शिविर में बूथ प्रबंधन के साथ ही गठित कमेटियों और कामकाज को लेकर बूथ कमेटी के पदाधिकारियों से चर्चा की गई। भारत सरकार के आवास और शहरी कार्य मंत्रालय ने इंडिया स्मार्ट सिटीज मिशन दो हज़ार बाईस के अंतर्गत कई अवार्ड की घोषणा की। इसके अंतर्गत रायपुर स्मार्ट सिटी को पांच अवार्ड मिले हैं। वहीं मोर रायपुर ऐप को नेशनल ई गवर्नेंस अवार्ड से नवाजा गया है। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में ई गवर्नेंस के लिए मोर रायपुर ऐप के सिस्टम को बेहतर कदम माना गया है। ऐप के अंतर्गत डिजिटल डोर नंबर प्लेट, नगर निगम से संबंधित करों के भुगतान, सेवा और शिकायतों के समाधान का सिस्टम तैयार करना है, जिससे नागरिक सेवाओं को हाईटेक किया जा सके। भारत सरकार के प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग ने इसे राष्ट्रीय ई गवर्नेंस पुरस्कार दिया है।
छत्तीसगढ़ के कैबिनेट मंत्री और कोंडागांव विधायक मोहन मरकाम ने गेड़ी दौड़ प्रतियोगिता में हिस्सा लिया। बता दें कि कोंडागांव में जिला स्तरीय छत्तीसगढ़िया ओलंपिक का शुभारंभ किया गया। कार्यक्रम में कैबिनेट मंत्री व विधायक मोहन मरकाम भी शामिल हुए। छत्तीसगढ़िया ओलंपिक के खिलाड़ियों ने मोहन मरकाम को भी गेड़ी दौड़ में हिस्सा लेने को कहा। इसके बाद प्रशासन के कुछ अधिकारी और मोहन मरकाम के बीच प्रतियोगिता हुई, जिसमें मोहन मरकाम ने प्रथम स्थान प्राप्त किया।
बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बने रहिए db live Chhattisgarh के साथ। नमस्कार।